हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। और एक और अपडेट आ चुकी है Realme X7 Max device की C.16 update आ चुकी है। और यहाँ पे क्या क्या फीचर्स ऐड किए गए हैं, क्या क्या चीज़ें हैं इस अपडेट में, सब जानेंगे। उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना है आपको अपडेट मिली है या नहीं। और यहाँ पे मैं दिखा दूँ सिक्स फोर्टी वन एम बी की अपडेट है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इंटीग्रेशन है, अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच है और बाकी कुछ सिस्टम डिटेल्स में परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी के बारे में कहा गया है। देखते हैं कितनी परफॉर्मेंस इंप्रूव की गई है इस अपडेट में। वैसे मुझे उम्मीदें बहुत कम है, लेकिन देखेंगे। जल्दी से इसको इंस्टॉल करते हैं और आपको बताते हैं कि भैया इसमें क्या क्या आया है। और आप मुझे INSTAGRAM पे भी FOLLOW कर सकते हो अगर चाहो तो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और आप हमारा TELEGRAM का GROUP भी ज्वाइन कर सकते हो, दोनों की डिस्क्रिप्शन में लिंक है। कोई भी प्रोडक्ट बाय करना हो तो उनकी भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ चेक देम आउट। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये इंस्टॉल होने लगा है। मैं इसको जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ जिससे कि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। वैसे सी डॉट फिफ्टीन अपडेट में मुझे battery backup five to six hours का मिल रहा था, मैं नॉर्मल यूसेज में यूज़ कर रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ यूआई में चेंजेस हुए हैं इसकी इंस्टॉलेशन यूआई में, लेकिन बाकी अब देखते हैं इसके इंस्टॉल होने के बाद एक्चुअल यूआई में क्या चेंजेस आते हैं। तो यहाँ पे मैं जल्दी से इसको बूट कर लेता हूँ। ये बूट हो चुका है और थोड़ा टाइम लगा मुझे दस पंद्रह मिनट का इसको अपडेट करने में, तो आपको भी लगेगा, तो इसके लिए चिंता मत करना, है ना। और बाकी बात करें और फीचर्स की, तो यार फीचर्स के मामले में मुझे कुछ भी मतलब सी डॉट फिफ्टीन में कुछ भी दिक्कत नहीं आई है। बाकी अब देखते हैं, ओ ये नया सिस्टम लॉन्चर कुछ कर दिया है यहाँ पे। बूट के बाद ये तुरंत मुझे देखने को मिला यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर। और ये कुछ नहीं है भाई, ये एड्स ही हैं, पर्सनलाइज सर्च जो बोला गया है। यहाँ पे आपको सर्च करते टाइम नीचे जो टॉप रिजल्ट्स दिखेंगे वो एड्स के दिखेंगे। तो यहाँ पे एक ये नया फीचर ऐड करा है इन्होंने। ओ माय गॉड रियलमी, आप मतलब कस्टमर एक्सपीरियंस के साथ खेल ही लो आप पूरे तरीके से। मैं तो यही बोल रहा हूँ, मतलब कुछ भी अच्छी चीज़ आप डाल ही नहीं रहे हो यार, एड्स ही एड्स डालने हैं। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ वर्जन अपडेट हो चुका है sixteen dot C dot sixteen जो अपडेट हो चुका है। लेकिन यार एड्स मुझे स्टार्टिंग में ही देखने को मिला, दिमाग ख़राब हो जाता है यार एड्स से, मैं परेशान हो चुका हूँ इसके। मतलब जितने भी C dot fourteen, fifteen, sixteen, अब ये सिक्सटीन में भी सेम चीज़ देखने को मिल रही है। तो यार ये बहुत ही अनोइंग लगी मुझे। और बाकी तो कुछ ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है अभी। और देखते हैं कि इसके और कहाँ कहाँ एड्स ऐड किए हैं। तो यहाँ पे जब भी मैं होम स्क्रीन पे जा रहा हूँ ना तो ये आ रहा है, देखो ये अभी होम स्क्रीन पे गया तो ये आ रहा है। तो अब यहाँ पे आपको do not show this again करना है और फिर इसको कैंसिल कर देना। अगर आप एग्री कर दोगे तो वो लॉन्च करने लगेगा भाई एड्स। अब नहीं दिखा रहा है ये। ये बड़ी अनोइंग चीज़ है यार, क्या कर रहे हो रियलमी वालों यार। और यहाँ पे ऐप ड्रॉअर की कुछ कुछ चीज़ें ऐड करी गई हैं। यहाँ पे ऐप ड्रॉअर सेटिंग है, यहाँ पे आप देख सकते हो personalise search, show app suggestion वगैरह वगैरह सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, है ना। और बैक करते हैं और देखते हैं मैनेज में और क्या चीज़ें हैं। सॉर्ट कर सकते हैं हम इनको नेम के हिसाब से, इंस्टॉल टाइम के हिसाब से, मोस्ट यूज्ड के हिसाब से, तो ये एक अच्छी चीज़ है। बाकी ऐप ड्रॉअर तो वही है सेम टू सेम। बाकी सिलेक्ट कर सकते हैं, हमें एक साथ अनइंस्टॉल करना हो, इंस्टॉल करना हो, मतलब अनइंस्टॉल ही करना हो या फिर होम स्क्रीन पे भेजना हो इन सबको, तो हम सिलेक्ट करके इसको मूव कर सकते हैं।
ऐसे पूरे के पूरे आपको सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और फिर ऐसे मतलब जितने भी आपको ऐप्स को होम होम स्क्रीन पे भेजना है उसको सिलेक्ट करके ऐड पे बटन पे क्लिक कर देना है, तो ये पूरे के पूरे ऐड हो जाएंगे एक साथ ही, नई होम स्क्रीन बन जाएगी आपकी। तो ये भी आप कर सकते हो आप चाहो तो। अच्छा फीचर है, थोड़ा सा मतलब इतना मुझे कुछ खास लगा नहीं, ठीक है, यूज़ करना है जिनको वो कर लेंगे। बाकी ऐसा कुछ एक्सट्रीम वाला अच्छा फीचर दिया नहीं गया है यहाँ पे कुछ भी। और ट्रांजिशंस में देखें तो ट्रांजिशन में भी कुछ नई अपडेट नहीं है, मतलब ऐसा कुछ भी खास अपडेट नहीं है, बस एड्स का ही अपडेट है। यहाँ पे हम देखें आइकन्स वगैरह तो आइकन्स भी सेम ही चीज़ है, मतलब सेम वही सेम चीज़ें हैं जो पहले भी थी सी डॉट फिफ्टीन में और उससे पहले भी, तो वही सेम चीज़ें हैं। बाकी और बात करें तो यहाँ पे जाके देखें तो सेटिंग्स में स्पेशल फीचर्स में कुछ भी ऐड नहीं किया गया। ऐसा कुछ खास इंप्रूवमेंट तो मुझे देखने को मिला ही नहीं, मतलब साल भर हो गया मुझे ये वीडियोस बनाते हुए, लेकिन ऐसा कुछ खास <laughs> इंप्रूवमेंट तो देखने को मिलता नहीं है, बस अनोइंग चीज़ें देखने को मिलती हैं। और मेरे को इतनी चिढ़ सी हो गई है ना अब रियलमी से, जब से इन्होंने एड्स को इंटीग्रेट करना चालू किया है कि भाई ये लोग कस्टमर्स के बारे में सोच ही नहीं रहे हैं, ये लोग को बस ऐड से पैसे कमाने हैं, जो इन्होंने फ़ोन्स बेच दिए हैं उससे उन्होंने उनको पैसे कमाने हैं। तो भाई ये अपना नाम खुद ही डुबा रहे हैं, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब हम खुद ही अनॉय होके परेशान होके हम यही करेंगे, आप और क्या कर सकते हैं, है ना। बाकी बात करें एक और चीज़ की जो इम्प्रूव हुई है, तो यहाँ पे आप फाइल मैनेजर को देखोगे तो फाइल मैनेजर का ये यूआई जो है वो अलग सा हो गया है, आप देख सकते हो। पहले कुछ अलग तरीके से दिखता था, लेकिन ये वाला यूआई मुझे काफ़ी सही सा लगा है, काफ़ी ज़्यादा मतलब यू मतलब वैसा लग रहा है कि हाँ इसको अपन ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, यूजेबिलिटी काफ़ी अच्छी है और जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी सही है। तो मुझे ये एक चीज़ अच्छी लगी जो फाइल मैनेजर इन्होंने अपडेट कर दिया इनका जो रहता है ऑब्वियसली, तो ये एक चीज़ सही है। बाकी बात करें और चीज़ों की तो भाई बैंड बजा दिए इन्होंने वो सर्च ऑप्शंस में।
और यहाँ पे एक और फीचर था जो हमें।
और अलग अलग चीज़ों में मैं यूज़ करता था, मतलब कि जब भी हम स्वाइप करते हैं, स्वाइप डाउन करते हैं, जैसे आईफोन्स में आईपैड में यूज़ करते थे, तो यहाँ स्वाइप डाउन में एक ग्लोबल सर्च का ऑप्शन दे दिया है। अब ये ग्लोबल सर्च क्या चीज़ है, ये एक और ऐड बनाने के, इनके ऐड दिखाने के तरीके हैं, तो वो मैं दिखा देता हूँ। इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाने वाला हूँ कि उसको डिसेबल वगैरह कैसे करना है। लेकिन अभी ये इतना अनोइंग लगा मुझे कि जब भी हम इसको खोल रहे हैं, नीचे स्वाइप डाउन कर रहे हैं, तो यही चीज़ें बोल रहा है, वो कुछ कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं। हम जब भी डिसएग्री कर रहे हैं तो यही आ रहा है, जब हम इसको एग्री कर देते हैं, ओके कर देते हैं, सब कुछ कर देते हैं, तो यहाँ पे ये आ, मतलब जैसे मैंने ओके कर देता हूँ, एक बार करके देखता हूँ क्या होता है, मैं आपके सामने ही कर रहा हूँ। तो देखो भाई ये मैंने ओके वोके कर दिया। देखो जो मुझे चीज़ सबसे अनोइंग लगती है वही देखो, यहाँ पे गेम्स दिखा रहा है, नीचे ट्रेंडिंग ऐप्स दिखा रहा है, ये एड सेक्शन है, ऊपर एजीओ दिखा रहा है। भाई क्या तरीका है यार, रियलमी what the hell यार, रियलमी सो अनोइंग भाई। जो भी इस अपडेट को करने वाले हैं भाई मत करना, क्योंकि इसमें मुझे लग रहा है मेजोरिटी में इन्होंने देखो एड्स ही ऐड करके रखे हैं भाई, सर्च ऑप्शन में ऐड कर दिए हैं। अब ये सर्च बार मैं बहुत यूज़ करता था यार, स्वाइप डाउन करके सर्च करना, पता नहीं आप लोग कितना यूज़ करते होगे, मेरे तो हमेशा यूज़ करता था, तो भाई मुझे तो बहुत अनोइंग लगा। इसके ऊपर एक सेपरेट, तो जो लोग भी अभी अपडेट करने की सोच रहे हैं प्लीज़ रुक जाओ, मैं अभी सब टेस्ट करके सारी वीडियोस डाल दूंगा एक दो दिन के अंदर। तो भाई वेट कर लो, आराम से कर लेना अपडेट, कोई जल्दी नहीं है। बाकी अभी एड्स ने तो अनॉय कर दिया है, मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तब तक मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कुछ भी परचेस करना हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तब तक के लिए आप ये वाली वीडियो ज़रूर देखना जो मैं यहाँ पे लिंक कर रहा हूँ। Bye bye, take care, stay.